गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन मेरा नाम रेनू सैमुअल है और मैं आप सबको हिंदी पढ़ाऊँगी। बच्चों, आज की कक्षा में आप सबका स्वागत है। आज हम हिंदी साहित्य की किताब में पाठ एक, मेरी अच्छी माँ कविता पढ़ेंगे। माँ माँ का प्रेम अनमोल होता है, हमें उनका आदर करना चाहिए। बच्चों, कुछ दिनों के बाद हम मदर्स डे मनाएँगे। भारत में हर वर्ष मई महीने के दूसरे रविवार को मदर्स डे मनाया जाता है। इस दिन को मनाने के लिए घर पर हर कोई एक साथ होता है और घर या बाहर जाकर मज़ेदार व्यंजनों का आनंद लेता है। परिवार के सभी सदस्य माँ को उपहार देते हैं तथा ढेर सारी बधाइयाँ देते हैं। हमारे लिए माँ हर वक्त हर जगह मौजूद रहती है। तो बच्चों, चलिए अब हम कविता पढ़ेंगे। माँ तू कितनी अच्छी है, मेरा सब कुछ करती है। भूख मुझे जब लगती है, खाना मुझे खिलाती है। बच्चों, माँ हमारे लिए सब कुछ करती है, वो हमारा सारा काम करती हैं। जब मैं गंदा होता हूँ, रोज़ मुझे नहलाती है। जब मैं रोने लगता हूँ, चुप तो मुझे कराती है। बच्चों, जब हम खेल कर गंदे हो जाते हैं तो हमारी माँ हमें नहलाती हैं और जब हमें चोट लगती है तो वो हमें बड़े प्यार से दवाई लगाती हैं। माँ मेरे मित्रों में सबसे पहले तू ही आती है। बच्चों, माँ हमारी सबसे पहली मित्र होती है। चलिए बच्चों, इस कविता को हम एक बार और दोहराते हैं। माँ तू कितनी अच्छी है, मेरा सब कुछ करती है। भूख मुझे जब लगती है, खाना मुझे खिलाती है। जब मैं गंदा होता हूँ, रोज़ मुझे नहलाती है। जब मैं रोने लगता हूँ, चुप तू मुझे कराती है। माँ मेरे मित्रों में सबसे पहले तू ही आती है। बच्चों, आप सभी इस कविता को फिर से दोहराएँगे। धन्यवाद।